क्या क्या स्टॉक्स खरीद रहे हैं बेच रहे हैं किस तना का ट्रेंड दिखाए दे रहा है बाजार की इस चाल को ध्यान में रखते हुए कैसे फंड हाउसे अपनी स्कीम्स को लेके रणनीती अपना रहे हैं तुस्तार से बात करेंगे श्वेता रजानी मेरे साथ जुर रखते हैं उनका एक्सपोजर एक तैसीमा के आधार पर होता है तमाम स्टॉक्स में लेकिन अगर हम बीते महीने की बात करें श्वेता तो किस तरहां का ट्रेंड आपने देखा है मुच्छ फंड ने कौन-कौन से सेक्टर में जादा खरेदारी की है कहां पर जादा अगर हम बात करें तो यह सेक्टर में एक चीज़ कॉमन जो यह भी रही देखी गई कि यहां की जो कंपनिया है वहां वालुएशन्स बहुत ही अट्राक्टिव है जिसके कारण से एक हो सकता है कि फंड मैनेजर्स यह परचेस कर रहे है श्वादा यह बताईए कि अब यहां पर जो रनीती आप बता रही है मुचल फंस में अपनाई है यह किस-किस कंपनियों को आपको अपर लग रहा है आपको की बैट जादा दिखाए दे रहा है क्योंकि माहूल बाजार में ऐसा है कि अटार चड़ाव बहुत जादा है श्वाता एक दिन बाजार चड़ता है और एक दिन बाजार गिरता है बाद में वापिस रिकवरी भी कर जाता है अब ऐसे में जो ट्रेंड दिखाए दे रहा है वो काफी वॉलाटाईल है और यह तो बाजार की फितरत ही है उतार चड़ाव ना अब ऐसे में यह भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे स्कीम्स जो है या बहुत सारे फंड मैनेजर्स जो है वो थोड़ा सा पैसिव की और अपने पॉर्टफोलियो को जुकाने की भी कोशिश कर रहे हैं मिट कैप स्मॉल कैप में हो सकता है वैलुएशन बहुत जादा आकर्शक अब नहीं रहे गए हैं हाला कि पॉकेट्स में चुनिंदा कुछ हो सकते हैं जहाँ पे आपको आकर्शन दिखाई दे बट मोटा सवाल अब यही है कि क्या खरिदारी आपको लाज कैप कंपनियों म में जो पर्चेज़ हुई है वो जादा है लेकिन एक कारण हो सकता है कि स्मॉल कैप और मिट कैप मार्केट इतना भाग गए है पिछले दस महीनों में तो पॉर्टफोलियो रिबालन्स करने के हिसाब से भी लाज कैप की पर्चेज़ हुई लेकिन जब अमफी का डेटा आ हुआ है तो उस कारण भी यह जो फंड्स हैं जैसे लाज कैप फंड हो गए फ्लेक्सी कैप फंड हो गए जिनमें लाज कैप बेटेज करीबन 70-90% की होती है वहां पैसे जादा आए है तो वहां पे उस कारण से भी जो लाज कैप स्टॉक्स की पर्चेज़ हुई है जरूर पेच्वाद्ल फंड्स की पीएफसी यह काफी देखे गये कि, यूझ नो यह पहत ही सतारी फंड मैनजरोंने ऐसी कंपनिय है। तो जैसे मैं जलुक ही थी नम फिनान्स की कंपनिया, नहिचकी थी, ऑफिनिल, शख़ंक की तड़िए थी बिल्कुल नहीं, यह नहीं होता, क्योंकि आप जब यह देख रहे हैं कि fund manager ने क्या खरीदा या बेचा, उनका 5 प्रतिशत या 7 प्रतिशत का portfolio होगा, 100 प्रतिशत का portfolio नहीं है, और क्योंकि अगर कोई fund manager कुछ stock बेच रहा है, इसका यह मतलब यह भी नहीं कि वो company अच्छी नहीं कर रही, हो सकता है, वो वहाँ पर बस 5 प्रतिशत की allocation चाते थे, लेकिन 7 प्रतिशत हो गया है, तो वो अपना portfolio rebalance कर रहे है, जो एक risk management practice है, उनको करनी है, उसी तरह से जब वो कुछ खरीदारी कर रहे है, वो उनके overall scheme में कैसा बैठता है, यह बस वो एक fund manager जानता है, तो बिलकुल अगर आप एक individual investor है, तो just because एक fund manager कुछ खरीद रहा है, या बेच रहा है, ज़रूरी नहीं, आपको वही replicate करना चाहिए अपने stock portfolio के लिए, तो श्वेता, अब जिस तरह से हमने large cap की बात की है, mid cap, small cap में वो चुनिंदा stocks क्या होंगे, जो खरीदे गए हैं और बेचे गए हैं? जी, अगर हम mid or small cap segment की बात कर रहे हैं, तो कुछ company'ां जैसे मैं कहूंगी, you know, LIC Housing Finance, HDFC के, you know, कुछ company'ा, BSC, Interglobe Aviation, यहां पे भी कुछ खरीदारी और बेचे गए है stocks, तो वो segment में, जैसे मैंने कहा, बहुत selective है, जहां वालिवेशन गाप बहुत attractive है, वहां पे हमने, you know, थोड़ी बहुत action देखी पिछले महीने. और ऐसे में कुछ schemes ऐसी आप हमको बताना चाहेंगी, जहां पे sector specific diversification बढ़ा है, कम हुआ है, बिल्कुल, तो जैसे-जैसे, यहां सेक्टर का view, fund manager का बदलता है, उसमें हम देखेंगे कि, you know, वो actively, अपने sector calls भी change करते हैं, जैसे, you know, कुछ funds के नाम, अगर मैं आपको कहूं, DSP equity opportunities में, अगर आप देखेंगे, तो आज के दिन पे, you know, technology में वो underweight रहे हैं, वहां दीरी-दीरी तोड़ी allocation उनकी बढ़ रही है, Contra Fund, SBI का, इसके अलावा, अगर हम देखे, Canada, Rubai को, Flexi Cap, तो यहां पर हमने काफी हद तक, you know, देखे गए हैं कि fund managers बहुत ही swiftly या actively अपनी sector allocations change करते हैं, अपनी market cap allocations भी change करते हैं, तो, you know, हर category के मैंने आपको कुछ एक आदा funds बताई यहां पर, अब ऐसे में, Shwata, यह बताईए कि इस तरहां कि खरीदने और बिक्वाली के रणनीती क्या हर महीने mutual funds जो हैं वो अपनाते हैं और तमाम schemes में यह रणनीती अपनाई जाती है, यह ऐसा भी होता है कि fund managers कुछ महीने ऐसे भी call लेते हैं जब उन्हें कोई बदलाब नहीं करने होते हैं, जादा करके, you know, अगर हम active fund की बात करें, तो वहाँ पर आप देखोगे कि fund manager की रणनीती यही रहती है कि, you know, कुछ न कुछ हम खरीद रहे बेच रहे हैं, इस कारण भी होता है क्योंकि flows आ रहे हैं, तो, you know, उन्हें वो allocation करनी है, portfolio rebalance करना है, तो active funds में मैं आप से कहूंगी कि, एक portion तो यह रहेगा ही, जहां आप देखोगे कि, you know, constant नहीं है, कोई ऐसा fund मैंने नहीं देखा, जहां पे एक महीने में कोई भी action ना हुआ हूँ, अगर वो एक active fund है तो. और ऐसा mandate है कि महीने ही महीने वो कर सकते हैं, बीच में नहीं कर सकते हैं? महीने के दौरान कभी भी, जहां उन्हें opportunity दिखती है, वो actions लेते रहते हैं अपने portfolio में. अच्छा, श्वेता, एक ये turnover ratio भी होता है, जो हम funds का देखते हैं. अगर वो ratio बहुत जादा होता है, तो इसका मतलब ये है कि वो fund में बहुत जादा churning हुई है, कहीं ना कहीं fund manager रनीती को लेकर जादा विश्वास नहीं रख पा रहे हैं, क्या मतलब होता है इसका? जी, ये आपने एक आच्छी बहुत इंड्रेस्टिंग बात पुछी, और जो turnover ratio पब्लिश होता है, उसमें मैं कहूंगी, ये दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है total turnover ratio, जहां पर, ये जो cash allocation है, cash से fund खरीदा गया, या कुछ बेचा गया, तो cash में वापस पैसे आए, वो पार होता है, तो जब आप ये turnover ratio देखेंगे, तो ये जादा बड़ा दिखता है, क्योंकि इसमें cash से निकलना, और plus equity में आना जाना दोनों ही capture होता है, और दूसरा एक turnover ratio होता है, जो खाली equity का turnover ratio होगा, तो जो equity वाला turnover ratio होता है, वो जादा जरूरी है समझने के लिए कि fund manager क्या identity apply कर रहे है, जो जादा करके मेरे हिसाब से public domain में नहीं होता, जो total turnover ratio है, वो public domain में रहता है, लेकिन उससे आपको सही जनकारी नहीं मिलेगी, क्योंकि जिस fund में, अगर किसी महीने बहुत जादा cash आया, तो उसका turnover ratio भी बढ़कर दिख सकता है, बट हाँ, अगर एक turnover ratio बहु स्टॉक्स को बैठे रखे हैं, अपने portfolio में वो कम action ले रहे हैं, तो वो मेरे लिए एक जादा चिंता की बात रहेगी, अगर मैं low turnover ratio देख रही हूँ, अगर आप high turnover ratio देख रहे हैं, तो यह जानना ज़रूरी है कि वो equity turnover ratio है, या वो cash के वज़े से हुआ है, तो श्वेता य इन्वेस्टर को यह डेटा पढ़कर भूल जाना चाहिए, या समझना चाहिए कि किस और बाजार अब बढ़ रहा है, और mutual funds की क्या रणनीती है, उनके fund की क्या रणनीती है, किस लिहास से आपके मताबे कि जो data है, यह मत्वपूर्ण है, जी, तो यह data जानने से एक बात त यह जान ले कि जो उन्होंने changes किये हैं, वो market के हिसाब से सही changes है या नहीं, जैसे अब budget आया था, budget में हमने देखा, government ने बात करी capital expenditure बढ़ाने की, उन्होंने बात करी power sector में वो काफी अगले कुछ सालों में capital expenditure करेंगे, तो अकर fund manager इस तरह की कंपनिया खरीद रहा है, तो वो एक सही दिशा में जा रहा है, यह एक positive sign है, जो एक निवेशक को ध्यान में रखनी चाहिए, तो ऐसी कुछ बाते हैं, जो इससे जुड़ी हुई होगी, वो ध्यान में रखते हुए एक investor को decision लेना चाहिए अपने portfolio में, तो चलिए यह तमाम बातें, जो mutual fund के लिहाज से और कहां कहां वो किस stock को बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, जो हमने आपको बताया, clearly एक जुकाव large cap की और आतावा दिखाई दे रहा है, और बाजार में भले ही उताच रहा हो, लेकिन इस data का मतलब यह नहीं है, कि आप अपने portfolio में कुछ इसी तरह के actions ले, हाला कि जानकारी के तहट अगर देखा जाया, तो आपके fund में भी क्या बदलाव हो रहे हैं, fund managers क्या बेच रहे हैं, कैसे fund का portfolio बदल रहा है, इस पर आप भी नजर डाल सकते हैं, परहाल आगे बढ़ते हैं, और अब चलिए सीधा रूप कर लेते हैं, जर्शुकों के सवालों की और, और हमा क्रिशनन, उन्ही क्रिशनन जी, ओके, तो आपके पास, करोच रहे हैं, किरोड़को का small cap है, HDFC, Nifty, 50 plan हैं आपके पास, एक साल से कर रहे हैं, SIP, Muttalal Uswan midcap, और access का focused है, 12,000 की आप में से, किसी, आपको किसी एक में से करने हैं, SISI Proof का multi-asset, consumption 22 या India Opportunity, और अपने अपने जो रखे हुए हैं, बच्चों की पढ़ाई लिखाई, 6 साल के बाद, एक CR, और 15 साल के बाद, रटायमेंट, उसके लिए 3 करोड, निवेश को कितना बढ़ा पाएंगे आप, बढ़ा सकते हैं, लाइकन एवरी यर आपका 10% या 15% बढ़ाना हैं, तो I can do that, तो कर सकता हूं है, आप हर साल 10-15% तक बढ़ा भी सकते हैं, कोई खास वज़े, आपने 12,000 की SIP जो आपने ICICI के फंच को चुनी है, इसमें इस सेलेक्शन के पीछे कोई खास वज़े, निए, इसमें जिस R&D किया था, सोचाता है लाइकन अभी जो मिट कैप एंड स्क्मॉल का पॉलरी ही कि अपने के खासे बारत बारत चैनलाइजिंग अपरिशनटी का भी अच्छा अच्छा आप्ट दिखाए देरा ता, सब्सक्राइब अच्छा रखाए देखा हैं कि इसमें, जो चोड़ा था पता चाहिए और फंपर रावरा रहा है कि तने साल के लिए आप ने इसमें में 10 साल ना ओके बताइए क्या करना चाहिए इंको गोल काफी क्लियर हैं 6 साल में एक करोर 15 साल में तीन जी लेकिन यहां पे अब मैं जो इनके आकड़े देख रही थी वो करीबन 37,000 की हर महीने की SIP कर रहे हैं लेकिन अगर इन्हें दोनों ही लक्ष अचीव करने हैं तो इन आज की दिन पे अगर आप करीबन 40,000 की SIP कर रहे हैं यह बढ़ा कर आपको 1,40,000 पर ले जाना पड़ेगा to achieve both the objectives अगर आप यह नहीं कर सकते हैं आज तो मैं आपको यह सला दोगी कि करीबन 20 से 25 प्रतिशक तक SIP आप हर साल बढ़ाएं मैं आती हूँ आपके funds पे जो existing schemes है उन में से एक आपके पास index fund है वहाँ पे आप SIP रोख लें आपने खुद ने देखा होगा जो आपका active fund है वो आपको index fund के comparison में 3-4% extra return दे रहा है तो index fund में SIP रोख लें इसके अलावा जो मोतिलाल ओसवाल mid cap का fund है और access focus fund है यहाँ पर आप SIP रोख लें इनके जगा पर जो कुछ सला में आपको दूँगी आप एक कोटक का multi-cap fund ICICI का focus equity fund और अगर आप एक और small cap fund चाते हैं तो investo का small cap fund आप ले सकते हैं तीन fund ICICI के जो आपने कहें consumption और multi-asset यह यह एक thematic fund है यह ऐसे fund है जो कुछ time के लिए अच्छा कर सकते हैं बेकर यह 5-6 sector में ही निवेश करते हैं इसके जगा पे अगर आप एक ICICI का focus fund ले लेते हैं या उनका dividend yield fund ले लेते हैं तो वहां पे fund manager you know sector में बदलाव करता रहेगा एक sector से निकल कि दूसरे sector में जाएगा जब भी उनको opportunity दिखती है तो diversified funds में निवेश करना बहतर रहेगा rather than एक you know theme based fund में आप important होगा जो शायद आप ना कर पाए अगर आप रोज ट्रैक नहीं करते तो चली तो थोड़ा सा आपको यहां पर hands-on होने की जरुवत है कुछ बदलाव करने की जरुवत है कुछ और सवाल पूछना है आपको श्वेता से चली शायद फोन लाइन पर हमारे साथ नहीं है उमीद करते हैं कि इनको सवाल का जवाब मिल गया हो और हमें रुखनाओं का एक ब्रेक के लिए विरल भटनागर साब फोन लाइन पर हैं लेकिन उनका सवाल मैं लोगी छोटे से ब्रेक के बाद वेलकम बैक आप देखरें बने अपना फिनांस मिनिस्टर रोच अलिए सवाल जवाब के सिलसिले को एक बार फिर से शुरू करते हैं ब्रेक के बाद और अविरल भटनागर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं अविरल बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतना अविरल आपने अपना सवाल हमें भेजा है 15 साल के लिए आपको इंवेस्टमेंट करना है कोटक इमर्जिंग एक्विटी और परागपारिक का भी आपने एक लिए रखा है और एक्सेस का अक्सेस मॉल कैप है नवी निफ्टी फिफ्टी और एबी एसल नास्टाइक 100. तो अविरल ये बताईए मुझे कि आपने जो फंस पर सेलेक्शन किया है वो कोई खास वज़े है आपके शोग देखे ही और ऑनलाइन ती पर ही मैंने अच्छा इनके परफॉमेंस अच्छे थे हैं जी चलिए बहुत बढ़िया अच्छा लगा ये जानकर कि आप शोग को करते हैं तो आपके पॉर्टफॉलियो के नालेसिस करते हैं तो शुवता मुख्य तौर पे इनके फंस तो अच्छे ही है क्या कहेंगी आप मोटा मोटा फंस सेलेक्शन में इतनी कोई बहुत बढ़ा फ्लॉ तो नहीं दिखाई दे रहा हां अगर थोड़ा सा और अग्रेसि करना भी जरूरी होता है तो आगे जाके इनके पास नाजडाक का फंड है तो जिस तरह से मैं एक सला दोंगी कि आगे जाके आप नाजडाक वाला जो फंड है और परागपारिक वाला जो फंड है जहां थोड़ा इंटरनाशनल एक्सकोजर है और वो ना करके एक प्यॉर 100% दोमेस्टिक फंड अगर कर ले तो वो भैतर होगा तो SBI का लाज इन मिड ले और चाहें तो एक और स्मॉल कैप फंड अप जोड ले एक स्मॉल कैप फंड अपने पोर्टफोलियो में यह मेरी एक थोड़ी बहुत सलार रहेगी कोटक अच्छा फंड है उन्हें आप कंटि सब्सक्राइब करना है और HDFC स्मॉल कैप, SPL लाज इन मिल कैप, ISI, ISI, PRO, डिविडिन हील इक्विटी अप इनको रेक्मेंट कर रही है जरूत है क्या वासिए इतिनों में से दो रख सकते हैं मैंने इनकी पोर्टफोलियो में नावी का इंडेक्स फंड देखा था तो मैंन कोई सवाल पूछना श्वता को अपनड बटा सकते हैं जी एक सेवर पंड एक है ना आपके पास टैक्सेवर एक और टैक्सेवर चाहिए लोगम टैक्सेवर अभी नहीं है ना श्वता कॉंसर आधा पोर्फोलियो में कॉंट का टैक्सेवर है वो अच्छा फंड है आपको उसमें निवेश कर सकते हैं और बैस अविरल आशीश यादव का सवाल मैं लेना चाहती हूं फोन लाइन पर भी है मेरे पास और आशीश जी अपने पोर्ट फोलियो को आप खुदी देखते हैं सर आशीश यादव जी को यह आपको आवाज आरी है मेरी यादव साब आशीश जी अपको मेरी आवास आरी है मैं बिल्कुल ठीक हूँ सर कैसे हैं बस बस ठीक है आपको आपकी आवास अब आई है और मैं पूछ रही थी अपना पोर्ट फोलियो में खोदी हां पर खोड़ते हैं यादि आपको दिखता हूं थूज ए एक अदुनी पिर उसमें क तो आपका सो देखने के बाद काफी पहले तो एक एड़ाजर के थू किया था लेकिन उसके बाद आपका सो देखना चलु किया फिर मैं डारेक्टी करता हूं अपना पोट्पोलिया एंजल चलिए बहुत बढ़िया अच्छा लगा आपको इतका कॉंफिडेंस आ गया है कि आ तो इसकी बढ़ाएं तो अगर एसाइपि बढ़ाई है आपने और बढ़ाते रहेंगे तब बहुत बढ़िया है मैं सीदा पास जाती हूं और आपके पॉर्फूलियो को चक कर वाती हूं जब से पहले इनकी लक्ष की मैं एक बात कोल दूँ इन्होंने 50,000 की SIP करी हुई है अगर इन्हें लक्ष तक पहुंचना है तो इन्हें SIP 10,000 से बढ़ानी होगी अगर आप आज नहीं कर सकते हैं तो 10% से आप step up कर लीजे हर साल अपनी SIP मैंने एक चीज़ नोडिस करी कि एक ही fund house के आपके पास काफी जादा schemes थी जैसे SBI की तीन schemes है आपके पास तो उन में से SBI focus एक है जहां आप SIP रोग सकते हैं इसके अलावा एक balance advantage fund है आप वहाँ SIP रोगतें PGIM की जो mid cap है और Canada Rebecca Blue Chip Fund ये चार funds है जहां आप SIP रोग सकते हैं और इसके जगा पे आप एक Mirai का focus equity fund है और Kotak का एक emerging equity fund है ये दो fund अपने SIP के portfolio में जोड सकते हैं तो funds थोड़े कम भी हो जाएंगे लेकिन आपको जो large mid small तीनों ही segments का exposure मिल जाएगा और एक AMC पर बहुत जादा concentration नहीं होगी यादव जी उमीद करते हैं कि आपको सलह समझ में आई हो थोड़ा सा आपको जो है अपने portfolio को और संशोचित करने की जरूरत है और जो बदलाव बताएं हैं उन पर जरूर अमल कीजिएगा चलिए इसी के साथ श्वेता बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय निकाला और दर्शुकों के सवालों के आज आपने जवाब दिये